Guys, welcome back my channel Educational Point and good morning all of you. First of all ये हम जानते हैं कि Bihar bed में जो फॉर्म आने वाला है तो उसमें क्या क्या documents लगेगा। आपके बहुत सारे क्वेश्चंस थे, तो एक एक का तो जवाब देना मुझे लग नहीं रहा था, तो मैंने सोचा कि चलो वीडियो ही बना देती हूँ। तो आप लोग देख लो कितने सारे डॉक्यूमेंट लगेंगे ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। ट्वेंटी फिफ्थ से आपका फॉर्म स्टार्ट होने वाला है, तो अभी डॉक्यूमेंट्स के लिए अप्लाई कर दीजिए ताकि आपको बाद में दिक्कत ना झेलना पड़े। और ये भी बताएंगे कि आपके एडमिशन टाइम्स में आपके क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, लेकिन वो अभी नहीं, फिलहाल तो हम आपको बता देते हैं कि इसमें documents लगेगा कैसे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो फटाफट इस चैनल को फॉलो कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लीजिए, घंटी वाले छोटे से बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, पुराने हैं तो बस लाइक एंड शेयर कर दीजिए। आइए बताते हूँ। सबसे पहले तो आपको मैं बता देती हूँ, आप पहले बात की फॉर्म में जब लॉगिन करेंगे तो एक एक चीज़ का स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा। आप अगर ईमेल आईडी डालते हैं तो वो ईमेल आईडी ऑथेंटिक होना चाहिए, मोबाइल नंबर आपका ऑथेंटिक होना चाहिए। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जो भी पासवर्ड होते हैं उन जो भी बना रहे हैं आप, तो या तो कहीं लिख कर रख लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि बाद में बहुत सारी दिक्कत आती है तो उस टाइम आपका हेल्प करने वाला कोई नहीं रहेगा। तो इन सब सारी चीज़ों को आप ध्यान में रखें। तो आपको लगेगा क्या क्या, तो एक तो फोटोग्राफ्स आपके लगेंगे ही, तो फोटो को बढ़िया सा एकदम बेस्ट सुंदर सा फोटो क्लिक करवा लीजिए दुकान से जाकर। फिर आपके थंब इंप्रेशन लगेंगे, लेफ्ट राइट जो भी होगा वो आपको फॉर्म में मिल जाएगा, वो आप देख लीजिएगा। आपके थंब इंप्रेशन लगेंगे, सिग्नेचर लगेगा, वो रहा। फिर आपके लगेंगे मैट्रिक, इंटर और ग्रेजुएशन के सर्टिफिकेट। और मैं आपको ये भी बता दूं तो मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन के सर्टिफिकेट नहीं, मार्कशीट लगेंगे। तो ये आप लोग मोर देन कंफ्यूजन में जो रहते हैं तो वो मत रहिए। आपके जो मार्कशीट होंगे ना वो, और वो भी कि सेल्फ अटेस्टेड। सेल्फ अटेस्टेड मतलब क्या होता है, आप उसका पहले मार्कशीट का अपना फोटो निकालेंगे, फोटो निकालकर उसमें नीचे जो है साइन कीजिएगा। साइन सेल्फ अटेस्टेड मतलब होता है आप उसमें साइन कर कर उसे फिर स्कैन कर कर डॉक्यूमेंट्स में वहाँ जितना मांग रहा है वहाँ पे जाकर अपलोड कर लीजिएगा। तो बहुत लोग सेल्फ अटेस्टेड करना भूल जाते हैं, तो बिल्कुल इस बात को याद रखिए कि आपको सेल्फ अटेस्टेड जरूर ही जरूर करना है, बाद में ये मत कहना कि नहीं। दूसरी बात कि अगर आप जनरल से आते हो तो आपको कोई भी चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है, no caste certificate, no domicile certificate, no आवासीय सर्टिफिकेट। आपको कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएससी हो, ईडब्ल्यूएस हो, ओबीसी, तो उसी को तो हम कास्ट सर्टिफिकेट कहते हैं। आपको इसमें क्या होता है, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट होता है, तो भाई कास्ट सर्टिफिकेट उसी को कहते हैं। तो यानी कि ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है तो आप ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट जाकर बनाइए, ओबीसी है तो ओबीसी बनाइए, एससी एसटी है तो ओबी एससी एसटी बनाइए। तो वो सर्टिफिकेट होता है जो आपको अपलोड कर, अगर आपके पास नहीं है तो अभी भी वक्त है अप्लाई करने के लिए, ऑनलाइन कर सकते हैं आप। फिर डोमिसाइल सर्टिफिकेट किसे लगेगा, तो जो लोग बिहार के नागरिक नहीं है, यानी कि टेंथ और ट्वेल्थ अगर आपने बिहार से नहीं किया है तो आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनाकर देना पड़ता है।
फिर आवासीय सर्टिफिकेट तो बिल्कुल डोमिसाइल सर्टिफिकेट का ही एक छोटा रूप है आवासीय सर्टिफिकेट। तो ये भी आपको लगेगा कि हाँ मैं मैं बिहार का निवासी हूँ, मैं घोषणा करता हूँ, इस टाइप का जो सर्टिफिकेट होता है वो। और मैं आपको ये भी बता दूँ तो एसडीओ जो आप देखते हो तो एसडीओ लेवल का या कोई भी लेवल का अगर आप देते हो तो वो चल जाता है। तो एक बार जाकर देखिए, दीजिए, आपका ये सर्टिफिकेट बिल्कुल मान्य होगा। तो आई होप कि आपको ये सारी जानकारी, इसमें कुछ भी इन्फॉर्मेशन मेरी छूटी ना, बची हुई ना हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो बिल्कुल लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, क्योंकि ज़्यादा समय हम ले नहीं सकते, वीडियो इतनी लंबी नहीं होनी चाहिए। Thank you.